पॉपकॉन खाने के क्या फाइदे हैं? पॉपकॉन विटामिन, खनिज और पॉलिफेनोल एंटियोक्सिडेंट जैसे कई महित्वपून पोशक तत्वों में उच्चे है. इतना ही नहीं, यह अविश्वस्निय रूप से स्वादिश्ट भी है और फाइबर के दुनिया के सबसे अच्छे स्रोतों में से एक है. दिन के अंत में पॉपकॉन बहुत स्वस्थ होता है और इसे कम मात्रा में खोने से वजन घटाने में भी मदद मिल सकती है. पॉपकॉन खाने के कुछ स्वास्थे लाब हैं. जाप हो सकता है और अन्य स्वास्थे जटिलताओं का कारण बन सकता है. कुछ ब्रांडों में बहुत अधिक चीनी भी शामिल है. जोडा गया मक्खन, चीनी और नमक पॉपकॉन को एक अस्वास्थे कर नाश्ता बना सकते हैं. पी ओपकॉन पॉलिफेनोल भारी है. स्क्रंटन विश्वविद्याले में 2012 में किये गए एक अध्ययन में पाया गया कि पॉपकॉन में फरो और सबजियों की तुलना में अधिक पॉलिफेनोल होते हैं. पॉलिफेनोल स्वस्थ एंटी ओक्सिडेंट हैं जो नकेवल मस्तिष्क और हृदे स्वास्थे को बढ़ावा देते हैं, बल्कि आपकी त्वचा को यूवी विकिरुन से बचाने में मदद करने के लिए कहो जाता है. पॉपकॉर्ण जवान रहने का एक शानदार तरीका है, साथ ही पॉपकॉर्ण में मौझूद ये एंटी ओक्सिडेंट आपको जवा बने रहने में मदद करेंगे. एंटी ओक्सिडेंट जोरियों को कम करते हैं, उम्र बढ़ने की संकेच जैसे बालों का जढ़ना, कमजोर मांस पिशिया, कमजोर द्रिश्टी और यहां तक अलजाइमर भी. एंटी ओक्सिडेंट की रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि पॉपकॉर्ण में विशेश फिनोलिक एसिद अत्य दिख जैव उपलब्ध हैं, जिसका अर्थ है कि आपका शरीर उन्हें हसानी से पचा और अफ्शोर्षित कर सकता है. भरपूर मात्रा में सबजियों और कमचीनी वाले फ़लों, जैसे जामुं के अलावा, प्रते दिन पॉपकॉर्ण खाना इन एंटी ओक्सिडेंट की अच्छी कुराग प्राप्त करने का एक अच्छा तरीका है. पॉपकॉर्ण हर उमर के बच्चों के लिए एक बेहतरीन स्नेक है. कब से राहत पाने के लिए आप तीन कप एर पॉप्ट गुखी भरकर खा सकते हैं और तीन दशमलब पांच ग्राम फाइबर प्राप्त कर सकते हैं. इसमें मेलाटोनिन और ट्रिप्टोफेन भी होता है. एक एमिनो एसिड जो नींड की सहोईता के रूप में दोगुना हो जाता है. ट्रिप्टोफेन आपके शरीर को शांत अवस्था में जाने के लिए एक संकेत भीजेगा. वे बताते हैं. पॉप्कॉन एक जटल कार्ब है जो सेरोटोनिन को बढ़ावा देने में मदद करता है. एक हमोन जो आपको शांतर नींड महसूस करने में मदद करता है. एर पॉप्ट पॉप्कॉन या माइक्रोवेव पॉप्कॉन की एक स्वस्थ किस्म के लिए जाएं. पॉपकॉन एक साबुत अनाज है और अपने आहार में साबुत अनाज को बढ़ाना एक प्रभावी कब जो पाए है पॉपकॉन में अगूलनशील फाइबर अधिक होता है जो अब्स वाले कुछ लोगों में सूजन, फैलाव और पेट फूलने का कारून बन सकता है यदि ये लक्षन एक समस्या है तो इसके बजाए गूलनशील फाइबर में उच्छ खादे पदार्थ जैसे की सालियम, जई, सेव और खटे फल्चुनना बहतर हो सकता है पॉपकॉन खाना देर रात का एक बहतरीन स्नेक है इससे मुझे देर रात कम कैलोरी लेने में मदद मिली दरसल वजन कम करने के लिए कैलोरी की कमी जरूरी है शरीर का एक पाउंड वजन कम करने के लिए हमें 3500 कैलोरी बन करनी होती है पॉपकॉन या प्रिस्ट्स की लालसा तनाव हॉमोन के उतार चड़ाव या क्लोराइड या आवश्यक फैटी एसिद की कमी का संकेत हो सकती है कुछ ध्यान या सास लेने के व्यायाम और हलके व्यायाम जैसे की अपने दिन में चलने की कोशिश करें और अधिक पत्तेदार साग और त्यालिय और खादे पदार्थ जैसे की उसी नट्स जैतून का सेवन करें पॉपकॉन न केवल फाइबर में उच्च है यह कुछ प्रोटीन भी प्रदान करता है एक ओन सविंग लगवग तीन एक बटा दो कप में चार ग्राम फाइबर लगवग चार ग्राम प्रोटीन और 110 कैलोरी होती है यह सयोजन इसे बहुत कम कैलोरी के साथ रहने की शक्ती के साथ एक स्नेक बनाता है जो वजन घटाने में मदद कर सकता है ऐसा इसलिए है क्योंकि यह एक साबुत अनाज है और उच्च फाइबर वाले साबुत अनाज को हरिदैर रोक, मदध में, कुछ कैंसर और अन्यस्वास्ति समस्याओं के कम जोखिम से जोडा गया है संगी आहार दिशानिर देशों का कहना है कि खपत किये गए सभी अनाजों में से आधा साबुत अनाज होना चाहिए और पॉपकॉन पूरे गेहूं की रोटी की तुलना में प्रती सेवारत अधिक फाइबर पैक करता है इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद क्रिपे सबस्यता ले